Hi guys, I am Nishant Sharma, incoming SD at Microsoft. तो यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to use CodeChef effectively, ठीक है। तो यार सबसे पहले मैं तुम्हें एक चीज़ बता देता हूँ। पहले तुम मेरे को कुछ कमेंट्स में जाके बोलो कि भैया आपने तो CodeChef यूज़ किया ही नहीं, आप कैसे बता रहे हो। तो ये जो भी चीज़ें हैं ना यार, मैंने अपने दो दोस्तों को बिठाया, ठीक है। उनमें से एक की लग, गूगल लगी हुई है, ठीक है। एक के पास दो तीन ऑफर्स थे, टावर सर्च का ऑफर था एक के पास, ठीक है, डी शॉ का भी ऑफर था, एंड एक अभी और स्टार्टअप का ऑफर है जो सबसे ज़्यादा पे कर रहा है एंड उसमें जा रहा है वो। तो उन दोनों की ना टावर सर्च इंटर्नशिप लगी थी, ठीक है, ऑन कैंपस, बट मतलब तुम समझ रहे हो सबसे ज़्यादा पेइंग कंपनी उनकी लगी थी। और दोनों ना CodeChef codeforces पे मस्त है, मतलब छः स्टार कोडर, सात स्टार कोडर, कैंडिडेट मास्टर, सब कुछ उन्होंने फोड़ रखा है। तो उनसे मैंने बात करी, ठीक है, शब्द उनके हैं, बस बोल मैं रहा हूँ बिकॉज वो थोड़े कैमरा शाय थे एंड उन्होंने बोला था यार नाम वगैरह मत लियो। तो मैंने कहा ठीक है यार तुम बस हेल्प कर दो, इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए, फ़र्क नहीं पड़ता। तो यार इस वीडियो में हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे कि यार तुम अगर एक बिगिनर हो तो तुम कैसे CodeChef को यूज़ कर सकते हो, कौन से चैलेंजेस होते हैं, कौन सी चीज़ें होती हैं, कौन से रिसोर्सेज हैं CodeChef पे जो बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं, उन सब चीज़ों के बारे में तुम्हें पता चल जाएगा, ठीक है। अब वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यार एक चीज़ होती है, तुम्हारे लॉन्ग चैलेंज होते हैं, ठीक है, एक तुम्हारा कुक ऑफ होता है और एक तुम्हारा एक लंच टाइम होता है। कुक ऑफ और लंच टाइम जो तुम्हारे होते हैं वो शॉर्ट चैलेंजेस होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज यार जो जितने भी तुम्हारे हायरिंग चैलेंजेस होते हैं, जितने भी तुम्हारे मतलब placement में जितने भी मतलब टेस्ट होते हैं या फिर इंटर्नशिप में जो टेस्ट होते हैं वो उसी टाइम फ्रेम के होते हैं। अब लॉन्ग चैलेंजेस क्यों करने चाहिए, उनका सीधा सीधा रीज़न है कि यार लॉन्ग चैलेंजेस ना बिगिनर्स के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं, तुम्हें काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल जाता है चीज़ें सीखने का, तुम्हें पता चल जाता है कैसे क्या करना है। अब लॉन्ग चैलेंजेस को टारगेट कैसे करना है, मतलब उनको अप्रोच कैसे करना है, उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो यार अब आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ है, थर्टी डेज चैलेंज अपना चल रहा है, तुम्हें पता ही है। अब तुम अपनी थर्टी डेज वाली प्रोग्रेस जाके कमेंट्स में बताओ, हैश टैग Day 4 और हैश टैग 30 डेज चैलेंज लिखो और बताओ तुमने तीनों दिन कंप्लीट किए अपने और आज के दिन में तुम्हारे क्या प्लान्स हैं। ऐसे ही तुम्हारे लिए और मस्त मस्त वीडियोस आती रहेंगे, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना यार, और सब्सक्राइब नहीं करा अब तक तो सब्सक्राइब कर दो। तो ठीक है, आगे चलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तुमने एक लॉन्ग चैलेंज स्टार्ट किया यार, तुम्हें पता चल गया कि यार इस चीज़ में क्या कॉन्सेप्ट यूज़ होने वाला है, तुमने उसको प्रॉब्लम को डिड्यूस कर लिया एक छोटे कॉन्सेप्ट में, बट तुम्हें यार वो कॉन्सेप्ट ना लगाना नहीं आता, मतलब तुम्हें पता नहीं वो इंप्लीमेंट कैसे होता है। तुम क्या करोगे, ऑनलाइन जाओगे, सर्च करोगे कि ये चीज़ इंप्लीमेंट कैसे होती है एंड उसको सीख लोगे। अब उसको सीख लोगे और उसको जाके फिर अपने लॉन्ग चैलेंज में अप्लाई कर दोगे, ठीक है। अब इसको चीटिंग नहीं कहते, ठीक है, सबसे पहली बात, बिकॉज तुम चीज़ें लर्न कर रहे हो एंड उसको इंप्लीमेंट कर रहे हो, तुमने सारे चीज़ों को डिड्यूस कर लिया कि इसमें कौन सी एल्गोरिथम लगेगी, इसमें क्या चीज़ लगेगी एंड तुम उसको अप्लाई कर दोगे वहाँ जाके। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है यार, जब अगर तुम्हें बाय चांस नहीं मिला, मतलब कॉन्सेप्ट तुम्हें पता चल गया बट ऑनलाइन इसके बारे में कुछ भी नहीं मिल रहा है, तो तुम क्या कर सकते हो, फिर तुम क्या करोगे यार, तुम वेट करोगे एंड एंड में एडिटोरियल जो इसका होता है वो पढ़ लोगे, ठीक है। अब इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो उसने अलग से हाईलाइट करी थी मेरे को, ठीक है, हर कॉन्टेस्ट के लिए एप्लीकेबल है ये, ठीक है। तो यार सबसे पहले कंसिस्टेंटली करो, मतलब हर महीने लॉन्ग चैलेंज दो, हर महीने कुक ऑफ दो, हर महीने लंच टाइम दो, ठीक है। अब ये दोगे ना तुम्हारी इससे काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस होती रहेगी। कंसिस्टेंसी इज द की. मैं काफ़ी बार वीडियोज़ में बोलता हूँ, चाहे तुम कोई भी प्रिपरेशन करो, चाहे तुम सीपी कर रहे हो, चाहे placement के लिए कर रहे हो, चाहे इंटर्नशिप के लिए कर रहे हो, कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड उन दोनों लोगों ने भी ये सेम चीज़ बोली है। नेक्स्ट इज यार अप सॉल्विंग, ठीक है। अप सॉल्विंग का क्या मतलब होता है, तुम्हारा कॉन्टेस्ट खत्म हो चुका है, खत्म हो गया कॉन्टेस्ट, बट उसके बाद तुमने जो क्वेश्चंस नहीं किए थे वो तुमने पढ़ लिए, वो तुमने कर लिए, तुमने उनका हिंट देखी, हिंट देख के ट्राई किया करने का, नहीं हुआ, तुमने उसके बाद उसका सॉल्यूशन देखा, सॉल्यूशन समझा एंड फिर उसको कोड किया। ये होता है तुम्हारा अप सॉल्विंग। अब मिनिमम तुम्हें एक क्वेश्चन ज्यादा करना है, ठीक है। तो अगर तुम्हारे चार क्वेश्चन हो रहे हैं लॉन्ग चैलेंज में, ठीक है, सात या आठ में से, तो तुम उसके बाद पांचवा या छठा क्वेश्चन जरूर ट्राई करोगे, बिकॉज वो तुम्हारे नेक्स्ट लेवल है, मतलब एक लेवल ऊपर ही है, एंड वो तुम सीख जाओगे तो तुम अपने आप को हर चैलेंज के बाद इंप्रूव कर रहे हो। नेक्स्ट जो चीज मेरे को यार दोस्त ने बताई थी कि यार कभी भी ना टैग्स लगा के मत करना प्रैक्टिस, ठीक है। टैग्स लगा के प्रैक्टिस कर रहे हो तो तुम्हें सबसे पहले हिंट मिल गया यार इसमें कौन सी चीज यूज होगी। अगर तुम डीपी का टैग लगा के सीपी के क्वेश्चन कर रहे हो तो तुम्हें पता है ना भाई डीपी लगेगी इसमें, तो तुमने सोचा क्या। इसलिए ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना, whenever you are practicing don't put a tag on the questions, उससे तुम्हारी मतलब थिंकिंग एबिलिटी इंक्रीज होती है। तो यार अब बात करते हैं, अगर तुम बिगिनर हो तो तुम्हें CodeChef कैसे यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तुमने अभी तो कोई चैलेंज वगैरह नहीं दिया, बट तुम्हें स्टार्ट करना है, तो तुम क्या करोगे यार, प्रैक्टिस एंड लर्न पे जाओगे एंड यार practice problems by difficulty level पे जाओगे, ठीक है। Practice problems by difficulty level पे जाने के बाद तुम यार ऐसे काफ़ी सारे ना वो मिल जाते हैं कि beginner, easy, medium, hard, challenge और पीयर। अब इसमें क्या करना है यार, तुम्हें बिगिनर वाले क्वेश्चंस करने हैं, रोज़ तीन चार क्वेश्चंस करने हैं, रोज़ चार पांच क्वेश्चंस जितना तुमसे हुए करने हैं। अब जब तुम बिगिनर वाले क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व करने लग जाओ यार, तुम्हें जल्दी स्ट्राइक हो जाता है, तुम जल्दी उसका कोड लिख देते हो, जल्दी तुम्हारा सॉल्यूशन हो जाता है। उसके बाद तुम्हें क्या करना है, नेक्स्ट लेवल पे जाना है, ईजी पे जाना है, एंड साथ साथ तुम्हें अपने जो लॉन्ग चैलेंजेस है वो देते रहना है। ये तुम्हारी प्रैक्टिस के लिए कि तुम कैसे सीख रहे हो, तुम और क्वेश्चंस कैसे कर पाओगे, तुम प्लेटफॉर्म से और ज़्यादा कैसे यूज टू हो सकते हो, ठीक है, वो उस चीज़ के लिए है। बट ये करोगे तो तुम्हारे काफ़ी ज़्यादा फायदा होने वाला है, तो ये ज़रूर कर लेना। तो यार मेरे को ना मेरे दोस्त ने एक लिंक दिया था, उस लिंक में ना तुम्हें सारे रिसोर्सेज या तुम्हारे सिलेबस वगैरह मिल जाता है कि तुम्हें क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या क्या कॉम्पिटेटिव में ज़रूरी होती हैं। अगर तुम A C M I C P C को टारगेट कर रहे हो या फिर तुम्हें किक स्टार्ट में अच्छी रैंक लानी है तो क्या क्या चीज़ें तुम्हें आनी चाहिए। तो यार वो सारी चीज़ें ना इस वाली लिंक में तुम्हें मिल जाएंगी, ठीक है। Learn Data structures and algorithms. अब इसका सर्टिफिकेशन वाला प्रोग्राम भी होता है, सर्टिफिकेशन के लिए तुम्हें कुछ पैसे देने पड़ते हैं, फिर तुम्हारा एक टेस्ट होता है, अगर तुम क्लियर कर लेते हो तुम सर्टिफाइड हो जाते हो। उसकी ज़्यादा कुछ खास ज़रूरत है नहीं, इसका ध्यान रखना। बट यहाँ तुम्हें सिलेबस मिल जाता है यार, देखो सिलेबस देख सकते हो तुम सारी चीज़ें कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में, Euclidean G C D algorithm, basic recursion, greedy algorithm, तुम्हें सारे ना लाइन बाय लाइन दे रखा है, तुम्हें वीडियोज़ वगैरह प्रोवाइड कर रखी हैं हर चीज़ की। तो, तो ये वाली लिंक बहुत ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। इस लिंक, ये लिंक तुम्हें मतलब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तुम जाके इसको ज़रूर चेकआउट कर लेना। यार इसमें सारे क्वेश्चंस भी दे रखे होते हैं, जैसे गीक्स फॉर गीक्स का भी दे रखा है, ट्यूटोरियल्स पॉइंट का भी दे रखा है भाई, spoj का भी, मतलब इसमें ऐसा नहीं कि बस तुम्हें CodeChef के क्वेश्चंस दे दिए, इसमें तुम्हारी ओवरऑल तुम्हारी competitive programming को इंप्रूव करने के लिए रिसोर्सेज दे रखे हैं। तो ये मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी, ये ज़रूर कर लेना, ठीक है। CodeChef को तुम्हें पता चल गया यूज़ कैसे करना है, क्वेश्चंस को कौन से करने हैं। अब एक और चीज़ होती है CodeChef पे, वो काफ़ी सही होती है, हायरिंग चैलेंजेस होते हैं, कंपनीज CodeChef के साथ टाई अप करती हैं एंड उसके बाद तुम्हें क्या करना होता है, चैलेंज देना होता है, ठीक है। ठीक है, तो यार मतलब अभी ये टी शर्ट भी चेंज कर लेते हैं मतलब मैं Codechef वोड शेफ पे ज़्यादा किया नहीं बट मैं Codechef पे एजुकेटर भी हूँ। मतलब थोड़ा ज़्यादा हो गया बट ठीक है। <laughs> तो ठीक है यार, उसके बाद तुम्हें क्या करना है, तीनों चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। तुम्हें लॉन्ग चैलेंजेस देने हैं, उनको अप सॉल्व करना है। तुम्हें अगर कुक ऑफ दे रहे हो या फिर तुम लंच टाइम दे रहे हो, उनको भी अप सॉल्व करना है, ठीक है। इससे तुम्हारी काफ़ी बढ़िया प्रैक्टिस हो जाने वाली है। I am pretty sure तुम अगर ये सारी चीज़ें करोगे तो तुम competitive programming चैम्प बन सकते हो। बाकी यार तुम्हारा भाई भी थोड़ी बहुत Data structures, एल्गोरिथम्स और हल्की फुल्की कॉम्पिटिटिव पढ़ा देता है अनअकैडमी पे, तुम उसके लिए जाके ज़रूर देख लेना, सब्सक्राइब कर लेना अनअकैडमी पे भी। और यार कमेंट्स में ज़रूर बताना यार तुम्हारा 30 डेज चैलेंज कैसा चल रहा है। आज Day 4 है, ठीक है, फोर्थ वीडियो आ गई है तुम्हारे लिए मस्त सी। ऐसे ही यार अभी 26 वीडियोज़ और आने वाली हैं, मतलब देख रहे हो कितना बड़ा नंबर है, 26। अब इसके बाद यार ये तो Codechef की बात हो गई, codeforces की बात भी होने वाली है, ठीक है। मैंने जब दोनों से बात करी तो एक ने मेरे को Codechef में काफ़ी हेल्प करी, एक ने मेरे को codeforces में काफ़ी हेल्प करी। तो codeforces वाली वीडियो भी तुम्हारी नेक्स्ट वीक आ जाएगी एंड वो भी काफ़ी ज़्यादा मस्त होने वाली है, ठीक है। तो बस इतना ही था यार आज वाली वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को Like ज़रूर कर देना यार, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। जल्दी से हम ज़्यादा माइलस्टोन्स को अचीव करते हैं। और कमेंट्स में जाके हैश टैग Day 4 और हैश टैग 30 डेज चैलेंज लिख के अपना प्रोग्रेस ज़रूर बता देना। इतना ही था आज वाली वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए। बाय।